हेलो गाईज आज हाम जो गाना सिखने वाले है बो है आशी किटू मूवी से अरजी सिंग सेर का गाया हुआ गाना तुम ही हो इस गाने को आज हाम गिटर पे सिखेंगे और आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है जिनोंने भी आभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है और मेरे शुरू गत्त है आज का लेसन तो गाने का जो इंट्रो पाठ है वो मैं प्ले करके दिखा देता हूँ तो इस पार्ट को प्ले करने के लिए थार्स ट्रिंग 10 सेगं स्टिंग 9 फास्ट रिंग 8 नाइन सेगं स्टिंग 9 सेगं स्टिंग 11 सेगं स्टिंग 8 तो इस पार्ट को हम फोर टाइम्स प्ले करेंगे ऐसे करके एक बार दो बार तीन बार तो मैं फिर से प्ले करके दिखा देता हूँ तो इसके बाद जो मुखड़े का पार्ट है हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते तो पहले तो इतना ही सिखेंगे तो इस पार्ट को प्ले करने के लिए फर्स्ट्रिंग 8, 13, 11, 11, 9, 9, 8, 2nd स्ट्रिंग 11, 9, 11, 1st स्ट्रिंग 9, 8, 8 तो मैं स्लो करके दिखा देता हूँ तो इसके बाद तो इस पार्ट को प्ले करने के लिए 2nd स्ट्रिंग 11 फ्रेट के उपर 2 ताइम स्ट्रोक्स 9, 2nd स्ट्रिंग फिर से 11, 11, 9, 8, 2nd स्ट्रिंग 10, 2nd स्ट्रिंग 8 8 से लेकर 10 फ्रेट पर स्लाइड ऐसे करके तो क्या हुआ तो इसके बाद इंट्रो पार्ट फिर से 2 टाइमस प्ले होगा ऐसे करके तो इसके बाद नेक्स्ट इस पार्ट को प्ले करने के लिए 1st स्ट्रिंग 8, 13, 11, 11, 9, 9, 8 2nd स्ट्रिंग 11, 9, 11, 1st स्ट्रिंग 9, 8, 8, 2nd स्ट्रिंग 9 तो इसके बाद तो इस पाट को प्ले कारने के लिए सेगंड स्ट्रिंग 11-11 9 फिर से 11-11-9 8 से थर्स्टिंग 10-8 8 से लेकर 10 फेट पर स्लाइड तो इसके बाद तो इस पाट में ज्यादा कुछ डिफरेंस नहीं है इस पर आम 8-8 टू टाइम्स प्ले करेंगे सेमी हैं इसके बाद तो इस पाट को प्ले करने के लिए से इसे से इसके स्टिंग 11-11 9 फिर से 11-11-9 एट से इसके स्टिंग 10-8 8 से लेकार 10 प्रेट पर स्लाइब तो इंट्रो से लेकार जो आमने सिखा मैं फिर से प्ले करके दिखा देता हूँ पुरे पाठ को ताकि आप लोगों को समझ में आजे कर दो आप लोगों को तो इसके बाद क्यूंकि तुम ही हो तो इस पाठ को प्ले करने के लिए 2nd string 9, 11, 1st string 8, फिर से 9, 11, 2nd string थोड़ा रुखने के बाद 9, 11, 2nd string 1st string 8, 2nd string 9, 11, 2nd string 9, 11, 2nd string 9, 11 तो इस पाठ को प्ले करने के लिए 2nd string 8, 11, 9, 2nd string 8, 3rd string 10, 2nd string 8, 3rd string 8, 10 3rd string 8, 3rd string 10, इसके बाद जो नेक्स पाठ है तो इस पाठ को प्ले करने के लिए 2nd string 8, 9, 11, 8, 9, 11, 2nd string 1st string 8, 2nd string 9, 11, तो इसके बाद, 2nd string 9, 11, 1st string 8, 2nd string 9, 11 तो इसके बाद, तो इस पाठ को प्ले करने के लिए 2nd string 8, 11, 9, 8, 3rd string 10, 2nd string 8, 3rd string 8, 3rd string 8, 3rd string 10, तो इसके बाद जो सोदो पार्ट है वो हम सिखेंगे तो इस पार्ट को हम टू टाइम्स प्ले करने के लिए second string 8 9 11 इसके बाद 2nd string 11 1st string 8 11 8 2nd string 11 1st string 8 तो, then second string 11, 9, 8, तो क्या हुआ, फिर से 11, 8, 11, 8, 11, 8, 11, 8, 11, 9, 8, तो, ये जो पार्ट है, ये फिर से repeat होगा, मतलब, इतना हो जाने के बाद, ये जो पार्ट है, two times play हो रहा है, two times play हो रहा है, ठीक है न, तो क्या हुआ, next, तो इस पार्ट को play कारने के लिए, second string 9, 11, 9, 11, 9, 8, third string 10, second string 8, third string 10, तो क्या हुआ, तो ये जो पार्ट है, मैं पूरा play करके दिखा देता हूँ, ताकि आप लोग को समझ में आजाए, तो इसके बाद जो next part है, तेरा मेरा रिष्टा है कैसा, तो पहले तो इतना ही सिखेंगा, तो इस पार्ट को play कारने के लिए, 1st string 8, 13 से लेकर 11 fret पर, slide, 11 से 9, slide, 9, 8, 2nd string 11, 9, 11, 1st string 9, 8, 8, 2nd string 9, तो इसके बाद, तो इस पार्ट को हम पहले ही सिख चुका है, तो मैं फिर से explain कर देता हूँ, 2nd string 11, 11, 9, फिर से 11, 11, 9, 8, 3rd string 10, 8, 8 से लेकर 10 fret पर, slide, तो पुरा पार्ट क्या हुआ हुआ? तो इसके बाद, नेक्स पार्ट, तो नेक्स पार्ट में सिर्फ यहाँ पे हम 8, 8 प्ले करेंगे, 2 टाइम्स, 8 प्ले करेंगे, 2 टाइम्स, जो बाकी है, वो सेमी रिपीट होगा, तो 8, 8, 1st string, 13 से 11, slide, 11 से 9, slide, then 9, 8, 2nd string 11, 9, 11, 1st string 9, 8, 8, then 2nd string 9, तो क्या हुआ? इसके बाद, तो यह पार्ट तो हम पहले ही सिख चुके है, तो मैं स्क्रीन के उपर नोडेशन दे दूँगा, मैं फिर से रिपीट नहीं करूँगा, ठीक है? तो इसके बाद जो नेक्स पार्ट है, कोई लम्म हां मेरा, तो इस पार्ट को मैं प्ले करके दिखा देता हूँ, तो पहले तो इतना ही सिखेंगे, तो इस पार्ट को प्ले करने के लिए, थर्ड स्टिंग, एट से लेकर, 10 fret per slide, 10, 8-8, 2nd string, 3rd string, 10, 2nd string, 8-8, 1st string, 9-9, 8-8, 2nd string, 11, 11 से 13 slide, तो इसके बाद, मैं slow करके दिखा देता हूँ, तो इस पार्ट को प्ले करने के लिए, 2nd string, 13, 1st string, 13, 1st string, 12, 12, 1st string, 12, 13, 13, 2nd string, 13, फिर से 13, 11, 11, 9, 11, 9, तो क्या हाँ? तो इसके बाद, तो इस पार्ट को प्ले करने के लिए, 9 से 11 पर हैमारान पुलाओ, then slide to 8, ऐसे कर थे, then 8, तो इसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट है, क्यूंकि तूं ही हो, तो हम लोगोंने पहली सीख चुके है, तो मैं स्कीन के उपर नोटेशन दे दूंगा, मैं फिर से एक्स्पलेंग नहीं कर रहा हूँ, इसके बाद जो सोलो पार्ट है, वो ही रिपीट होगा, तो इसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट है, वो है, तो इस पार्ट को मैं प्ले करके दिखा देता हूँ, तो इस पार्ट को प्ले करने के लिए, फास्ट रिंग, थार्टिन, थार्टिन, इलवन, इलवन से थर्टिन स्लाइ, थर्टिन, फिप्टिन, इलवन, इलवन, थार्टिन, जो इसके बाद, जो इसके बाद, इस पार्ट को प्ले करने के लिए, फास्टिन, ऐट, ऐट, नाइं, नाइं से लेखा थर्टिन, स्लाइड, थर्टिन, थर्टिन, फिक्टिन, एलवन, इलवन, एट फस्टिंग के उपर तो क्या हुआ तो इसके बाद जो नेक्स पाट है तो इस पाट को प्ले गाने के लिए फस्टिंग नाइन एट नाइन एट नाइन एट नाइन नाइन सेगन स्टिंग इलेवें इलेवें फस्टिंग एट नाइन एट तो क्या हुआ ठीक है ना तो इसके बाद नेक्स पाट है तो इस पाट को प्ले गाने के लिए तो इसके बाद जो पाड़ है वो पार्ट रीपीट होगा कोई लग महा मेरा तो इसके बाद क्योंके तुम ही हो ठीक है न तो कैसा लगे कमेंट करके जरूर बताएगा तो चलिए मिलते हैं नेक्स वीडियो के